नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आपने देखना शुरू किया है live cities का विशेष कार्यक्रम सुबह की चाय। और आज सुबह की चाय में हम चर्चा करेंगे बिहार की सियासत की। देखिए, हम चर्चा करना चाहते हैं 12 फरवरी को हो रहे बहुमत परीक्षण की। मतलब ये कि नीतीश कुमार और बीजेपी की सरकार को बिहार विधानसभा में यह साबित करना है कि बहुमत उनके साथ है कि नहीं है, और इसके लिए बड़ा खेला खेला जा रहा है। और नीतीश कुमार जितने आश्वस्त थे उतनी ही परेशानी उनके समक्ष आती हुई दिख रही है। देखिए, लालू यादव और तेजस्वी यादव हिम्मत नहीं हारे, पूरी रात ऑपरेशन चलता रहा है। और ऑपरेशन का हाल यह है कि अब ऑपरेशन सिर्फ आरजेडी की ओर से जेडीयू में और बीजेपी में नहीं चल रहा है, बल्कि जेडीयू ने भी आरजेडी के भीतर ऑपरेशन शुरू कर दिया है। कांग्रेस अपने विधायकों को सुरक्षित ठिकाने पर ले गई है, हैदराबाद लेकर चली गई है कि हमारे विधायक सुरक्षित रहेंगे, ये जेडीयू वाले उन्हें तोड़ नहीं पाएंगे और उन्हें ठीक बहुमत परीक्षण के पहले लाया जाएगा। कड़ी निगरानी रखी जा रही है। देखिए कितनी गर्मा गर्मी है। कल शाम को यह खबर बहुत तेज फैल गई कि संतोष सुमन, जो जीतन राम मांझी के बेटे हैं, जिन्हें बिहार सरकार में मंत्री पद की शपथ भी दिलाई गई है, वे इस्तीफा देने वाले हैं। इसके बाद तो तूफान ही आ गया। लोग इधर उधर फोन करने लगे और कहा जाने लगा कि जीतन राम मांझी का मन बदल गया है, उन्होंने लालू यादव का ऑफर स्वीकार कर लिया है। देखिए, जब इतना तूफान मचा तो हमारे रिपोर्टर आलोक ने कल शाम को ही संतोष सुमन से बातचीत की। संतोष सुमन ने कहा कि मैंने इस्तीफा नहीं दिया है, मैं एनडीए के साथ ही रहना चाहता हूं और मैं इधर उधर नहीं हो रहा हूं। संतोष सुमन ने अपनी बातें स्पष्टता के साथ कही, लेकिन कुछ ऐसी बातें भी कही जिसके कारण संशय की स्थिति बरकरार रही। और देखिए, हॉर्स ट्रेडिंग आपने सुना होगा, वह वक्त भी आया हुआ है जेडीयू के भीतर सेंधमारी के लिए, बीजेपी के भीतर सेंधमारी के लिए। और कैसी सेंधमारी? बहुमत परीक्षण के वक्त जेडीयू के कई विधायक गैर हाजिर हो जाएं, बीजेपी के कई विधायक गैर हाजिर हो जाएं और फिर नीतीश कुमार की सरकार बहुमत साबित ना कर सके, सरकार गिर जाए। इसके बाद नई सरकार बनाने का दावा आरजेडी की ओर से पेश किया जाए।
तो देखिए इसके लिए क्या-क्या लोभ लालच प्रपंच सब कुछ टिकट है। जिन्हें लोकसभा चुनाव लड़ना है जेडीयू के, बीजेपी के, उन्हें टिकट ऑफर किए जा रहे हैं कि महागठबंधन का टिकट मिल जाएगा। इसके अलावा कुर्सी ऑफर की जा रही है, इस्तीफा देकर आइए, मंत्री पद की शपथ लीजिए, छह महीने के भीतर चुनाव होगा, फिर से चुनाव लड़ लीजिएगा। इसके अलावा बोरा और झोला, झोला और बोरा की चर्चा है। अब यह जो बोरा और झोला है वह खाली नहीं है, भरा हुआ है, लेकिन कहां कितना भरा हुआ है यह समझने की बात है। तो ये सारी चर्चाएं हैं, लेकिन सवाल यह है कि जेडीयू में क्या सेंधमारी हो पाएगी? जेडीयू की ओर से भी ऑपरेशन, अपने एक एक विधायक को ठीक रखने का ऑपरेशन चलाया जा रहा है और माना यह जा रहा है कि बहुमत तो साबित कर ही लेंगे। अब देखिए बहुमत साबित करने के पहले क्या होगा। जहां जेडीयू को लगता है कि जीत बिल्कुल एनडीए सरकार को ही प्राप्त होगी। देखिए बिहार विधानसभा के अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी, जिन्हें लालू यादव ने इस्तीफा देने से मना कर दिया है, उनके खिलाफ भाजपा की ओर से अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है। जेडीयू की सहमति है, हम पार्टी की सहमति है। तो विधानसभा के अध्यक्ष की कुर्सी पर यदि आरजेडी के नेता अवध बिहारी चौधरी बरकरार रह जाते हैं तो वे खेला कर सकते हैं। जो गैर हाजिर हो जाएंगे उनके बारे में कोई फैसला नहीं लेंगे। यदि कोई पक्ष का हो तो वह सदस्यता भी समाप्त कर सकता है यदि उचित कारण न बताया जाए। तो जेडीयू की तैयारी यह है कि सबसे पहले अविश्वास प्रस्ताव, और जैसे ही अविश्वास प्रस्ताव पढ़ा जाएगा अवध बिहारी चौधरी को कुर्सी खाली कर दी होगी, क्योंकि उस कुर्सी पर रहते हुए वोटिंग नहीं हो सकती है। तो जैसे ही अवध बिहारी चौधरी कुर्सी खाली करेंगे, उस कुर्सी पर विराजमान हो जाएंगे महेश्वर हजारी, जो जेडीयू के एमएलए हैं। तो महेश्वर हजारी के आसीन होते ही जेडीयू को लग रहा है कि हमारी सरकार सही सलामत हो जाएगी। जो गैर हाजिर होने के बारे में सोच रहे होंगे उन्हें सदस्यता खत्म होने का एहसास हो जाएगा और हमारी सरकार बच जाएगी। तो देखिए आंकड़ों का खेल है। आरजेडी वाले पांच से आठ विधायक तलाश रहे हैं, लेकिन जीतन राम मांझी आए। देखिए जीतन राम मांझी के बारे में यह बात कही गई कि उन्हें मुख्यमंत्री पद का ऑफर दिया गया है, लेकिन रात में जो ऑपरेशन चला है उसमें जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री पद का ऑफर नहीं है। बाकी सारे चीजें हैं।
लेकिन ऑफर क्या है? डिप्टी सीएम और दो मंत्री पद। देखिए, जीतन राम मांझी नीतीश कुमार से भी दो मंत्री पद मांग रहे हैं। एक को तो शपथ दिलाई जा चुकी है उनके बेटे संतोष सुमन को। तो जीतन राम मांझी के पास चार विधायक हैं और 114 इनके पास पहले से है। एक विधायक एआईएमआईएम वाले को भी मान लीजिए, तो ये 115 ऐसे हो जाते हैं। जीतन राम मांझी आ गए तो चार बढ़ जाते हैं, 119। और उधर से यदि गैर हाजिर हुए पांच कम से कम या फिर सात आठ, देखिए दावा तो ये किया जा रहा है कि 12 विधायक हैं जेडीयू और बीजेपी के जो महागठबंधन के पक्ष में हैं और सरकार गिराने के लिए तैयार हैं। लेकिन इन बातों पर तब तक भरोसा मत कीजिए जब तक बहुमत परीक्षण का वक्त ना आ जाए। उधर जब लालू यादव ने यह खेला खेलना शुरू किया तो नीतीश कुमार ने भी अपने सारे बैट्समैन उतार दिए। और जब ये बैट्समैन रात को आए, बाजार में आए, तो जवाब भी दिया जाने लगा कि आरजेडी के भीतर भी ऐसे कई विधायक हैं जो लालू यादव और तेजस्वी यादव से खुश नहीं हैं। तो यदि जेडीयू वाले गैर हाजिर हो सकते हैं, बीजेपी वाले गैर हाजिर हो सकते हैं, बीजेपी के तीन विधायकों के बारे में कहा जा रहा है, तो आरजेडी के भी विधायक गैर हाजिर होंगे। नीतीश कुमार के बैट्समैन इसी तरीके की फील्डिंग कर रहे हैं। तो ये सारी स्थिति परिस्थिति है। इसके साथ ही मंत्री परिषद पर भी चर्चा हो रही है, विस्तार होना है। विस्तार में किसे किसे शामिल किया जाए। देखिए, बीजेपी का फैसला तो केंद्रीय नेतृत्व करता है, लेकिन रायशुमारी तो होती ही होती है। सम्राट चौधरी दिल्ली गए हुए थे, दिल्ली में चर्चा हुई होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी दिल्ली जा सकते हैं अगले एक दो दिनों के भीतर। तो देखिए, जिन नामों को कंफर्म माना जा रहा है, सबसे पहले बिहार विधानसभा का अध्यक्ष, यह बात तय हो गई है कि बिहार विधानसभा का अध्यक्ष जो है वो बीजेपी का होगा, लेकिन रेणु देवी होंगी या फिर नंदकिशोर यादव, इन दो नामों की चर्चा है। रेणु देवी जाति से नोनिया है, बीजेपी की वरिष्ठ नेत्री हैं, पिछली सरकार में डिप्टी चीफ मिनिस्टर थी, तो एक संदेशा देना। नंदकिशोर यादव देखिए ऐसे नेता हैं जो सेतु बन सकते हैं जेडीयू और बीजेपी के बीच, कोई विवाद में नहीं फंसते हैं। तो यदि रेणु देवी बनती हैं विधानसभा की अध्यक्षा तो नंदकिशोर यादव मंत्री बन जाएंगे। नंदकिशोर यादव अध्यक्ष बनते हैं तो रेणु देवी मंत्री बन जाएंगी, यह बात भी करीब करीब तय है। और देखिए, यदि हम बीजेपी के खाते से उन नामों पर चर्चा करें जिनके बारे में कहा जा रहा है कि ये तो मंत्री बनेंगे ही बनेंगे। तो मंगल पांडे मंत्री बन रहे हैं, ऐसी खबर आ रही है कि फिर से बन रहे हैं और संभव है कि उन्हें फिर से पुराना विभाग ही स्वास्थ्य विभाग प्राप्त हो जाए। देखिए, स्वास्थ्य विभाग अभी सम्राट चौधरी के हिस्से में है, तो मंगल पांडे की चर्चा पक्की मानी जा रही है। नितिन नबीन जो पिछली सरकार में पथ निर्माण मंत्री थे, पार्टी के प्रति निष्ठावान रहे, उनके बारे में भी जानकारी है। तारकिशोर प्रसाद और पवन जायसवाल, इनमें कौन बाजी मारेगा? तारकिशोर प्रसाद पिछली सरकार में मंत्री थे, उनके नाम की चर्चा बिहार भाजपा के अध्यक्ष के रूप में भी है। जिन नामों की चर्चा हो रही है, संजीव चौरसिया, तारकिशोर प्रसाद, जनक राम और मिथिलेश तिवारी। तो पवन जायसवाल और तारकिशोर प्रसाद। देखिए, चौंकाने वाला नाम जो आ रहा है वो नाम है श्रेयसी सिंह का, जमुई की विधायक श्रेयसी सिंह का, कि श्रेयसी सिंह इस बार मंत्री बनाई जा सकती हैं। आपको पता है कि बिहार में बिहार सरकार ने एक अलग से खेल मंत्रालय का गठन किया है और खेल मंत्री के रूप में श्रेयसी सिंह से उपयुक्त किसी को नहीं माना जा रहा है। लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि श्रेयसी सिंह और नीरज कुमार बबलू दोनों में से एक ही बनेंगे। नीरज कुमार बबलू पिछली सरकार में मंत्री थे, वे लोकसभा चुनाव मधेपुरा से लड़ने की तैयारी कर रहे थे बीजेपी के उम्मीदवार के तौर पर, लेकिन अब तो सरकार ही बदल गई, नीतीश कुमार आ गए बीजेपी के साथ। तो ऐसी सूरत में स्थिति यह बन गई है कि मधेपुरा किसी जेडीयू के खाते में रहेगी। तो श्रेयसी सिंह कि नीरज बबलू। देखिए, अमरेंद्र प्रताप सिंह को फिर से मौका मिल सकता है क्योंकि शाहाबाद में बीजेपी के विधायकों की संख्या कम है, पिछली सरकार में भी मंत्री थे। शाहनवाज हुसैन का फिर से उद्योग मंत्री बनना करीब करीब तय है, इसमें कोई इफबत की गुंजाइश नहीं दिख रही है। तो ये सारे नाम बिल्कुल साफ तौर पर दिखाई पड़ रहे हैं कि ये तो मंत्री बनेंगे ही बनेंगे। अब देखिए, संजय झा, यह बात सबसे पहले live cities ने आपको कल बताई थी कि राज्यसभा भेजे जाने वाले जेडीयू के नेताओं में एक ही सीट है, संजय झा का नाम सबसे आगे है। रेस में, लिस्ट में दूसरे नंबर पर केसी त्यागी हैं और तीसरे नंबर पर फिर से वशिष्ठ नारायण सिंह हैं। तो यह बात और कंफर्म हो रही है कि संजय झा को ही राज्यसभा भेजा जा रहा है। तो संजय झा राज्यसभा जाएंगे। ऐसी स्थिति में जेडीयू के खाते से एक मंत्री और बनेगा। देखिए, कुछ रिक्तियां तो रखी ही जाती है। तो कोसी के दिग्गज नरेंद्र नारायण यादव का नाम सामने आ रहा है कि नरेंद्र नारायण यादव को इस बार नीतीश कुमार अपनी सरकार में शामिल कर सकते हैं और एक बड़े विभाग की जिम्मेदारी भी दे सकते हैं।
नरेंद्र नारायण यादव, देखिए अशोक चौधरी तो मंत्री बनेंगे ही बनेंगे, विजय कुमार चौधरी बन ही गए हैं। कुशवाहा, देखिए कुशवाहा को सम्मान देना है नीतीश कुमार को, तो कुशवाहा जाति से कौन? पिछली सरकार में जयंत राज अकेले मंत्री थे, तो सवाल यह पैदा होता है कि इस बार एक बनेंगे या दो बनेंगे। देखिए तारापुर में उपचुनाव में राजीव जीते थे, उनके नाम की चर्चा भी चल रही है। बीमा भारती जो नाराजगी जाहिर करती रही हैं, उनके नाम की चर्चा भी बहुत तेज है। भूमिहार में बात करें, विजय चौधरी बन गए हैं, लेकिन एक और नाम जिसकी चर्चा चल रही है डॉक्टर संजीव की और शालिनी मिश्रा की, कि इन दोनों में से किसी एक को मौका मिल सकता है। यह फैसला नीतीश कुमार को करना है कि वो मौका देते हैं या मौका नहीं देते हैं। तो इन सारे नामों की चर्चा चल रही है, लेकिन पूरी रात कल कसरत दोनों ओर से, हम कितने को गैर हाजिर करा दें, महागठबंधन नीतीश कुमार की सरकार कैसे गिर जाए। हमने कहा ही टिकट, कुर्सी, झोला, बोरा सबकी तैयारी है। जो कांग्रेस विधायक हैदराबाद ले जाए गए, वहां रात भर पार्टी चलती रही। इसलिए पार्टी चलती रही कि कोई इधर उधर नहीं, कौन किससे बात कर रहा है इस पर भी ध्यान रखा जा रहा है। स्वयं अखिलेश प्रसाद सिंह जो बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष हैं, वे भी हैदराबाद पहुंचे हुए थे और उन्हें भी इस बात का जिम्मा लालू यादव ने दिया है कि देखिए क्या कुछ हो सकता है। अखिलेश प्रसाद सिंह पुराने खिलाड़ी हैं तो वे भी लगे हैं और मौका ऐसा है जिसमें अखिलेश प्रसाद सिंह को स्वयं भी राज्यसभा जाना है महागठबंधन की ओर से। उनका कार्यकाल भी एक अप्रैल को खत्म होना है। अखिलेश प्रसाद सिंह राज्यसभा जाना चाहते हैं और राज्यसभा पहुंचकर यह सुनिश्चित कर लेना चाहते हैं कि वे लोकसभा चुनाव में वक्त उनके पास रहेगा ताकि महागठबंधन मतलब कांग्रेस, जेडीयू और लेफ्ट के उम्मीदवारों का ठीक से प्रचार कर सके, संचालन कर सके। तो रात भर और जेडीयू के जो बैट्समैन रात को उतारे गए हैं उन्हें इस बात का पूरा भरोसा है कि यदि जेडीयू के विधायकों को गैर हाजिर कराने की कोशिश की गई, हॉर्स ट्रेडिंग हुई, खरीदने, लोभ लालच प्रपंच, तो आरजेडी के विधायकों को भी संख्या कितनी होगी पता नहीं, उन्हें भी हम बहुमत के दिन गैर हाजिर करा देंगे। और इस बात का ध्यान रखना होगा कि तब विधानसभा अध्यक्ष की कुर्सी पर अवध बिहारी चौधरी नहीं महेश्वर हजारी आसीन होंगे, क्योंकि अध्यक्ष के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आ चुका होगा। तो सत्ता का खेल रात में इतना खेल हुआ है कि पूछिए मत। रात को जगह जगह कर लोगों से बातचीत की जा रही है। आ जाइए ना, छह महीने में तो इस्तीफा दे भी दीजिएगा तो क्या होगा? गैर हाजिर होइए, इस्तीफा दीजिए, मंत्री बन जाइए, फिर संपन्न हो जाइएगा, चुनाव लड़ लीजिएगा। जिन्हें लोकसभा चुनाव लड़ने की चाहत है उन्हें कहा जा रहा है आपको टिकट हम दे देंगे। और जेडीयू उन विधायकों पर जिनके बारे में थोड़ा सा भी शक सुबह है उन पर ध्यान रख रहा है कि वे कौन सी चाल चल रहे हैं, किन लोगों के संपर्क में हैं, आरजेडी की ओर से कौन लोग बैट्समैन हैं, यह खबर भी है पॉलिटिकल पंडिट्स को, दोनों खेमों को। आरजेडी को जेडीयू की खबर है और जेडीयू को आरजेडी की खबर है। बीजेपी इस बीच यह कोशिश कर रही है कि कहीं भी ऐसा न हो कि सरकार डगमगा जाए। देखिए, एक बात और समझ लीजिएगा, हमने रात को ही सुना कि लालू यादव कह रहे हैं मध्य प्रदेश दोहरा देंगे बिहार में। आपको याद होगा मध्य प्रदेश में पिछले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को जीत मिली थी, कमलनाथ मुख्यमंत्री बने थे, लेकिन थोक भाव में कांग्रेस के विधायकों ने इस्तीफा दे दिया, कांग्रेस ने बहुमत खो दिया, फिर बीजेपी ने सरकार बना ली शिवराज सिंह चौहान। तो मध्य प्रदेश दोहराने की बात बिहार में हो रही है, लेकिन संकट यह है कि राज्यपाल मध्य प्रदेश में भाजपा के थे। देखिए, राज्यपाल किसी पार्टी के नहीं होते हैं, लेकिन भाजपा के पुराने नेता, जो पार्टी केंद्र में होती है राज्यपाल उनके प्रति सॉफ्ट होते हैं। तो बिहार में मध्य प्रदेश कैसे दोहराया जाएगा? यदि सरकार डगमगा भी गई तो फिर जो बॉल है ना वह तो राज्यपाल के उसमें जाएगी और राज्यपाल को फैसला करना होगा। तो क्या बिहार में राष्ट्रपति शासन हो जाएगा? राज्यपाल इतनी आसानी से, जितनी आसानी से उन्होंने नीतीश कुमार को न्योता दे दिया, उतनी आसानी से सरकार डगमगाने पर, सरकार के बहुमत खोने पर किसी दूसरे को मौका देने जा रहे हैं, इस बात की उम्मीद कतई नहीं लगती है। तो बिहार की खबरें क्या है, क्या संभावनाएं हैं, क्या तूफान है, कहां आग है, यह आपको हम सबसे पहले बताएंगे। आप देखते रहिए live cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल live cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।